You guys are doing well. This side Tapan की आजा welcome to our hacker vlog. आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं मैं हमारे आज के सेशन में, जिसमें मैंने जो स्पेशल टॉपिक है बेसिकली सब्सक्राइबर के बोलने पे ये रिक्वेस्टेड टॉपिक है ये। उन्होंने बोला था कि तपन भाई कुछ है ना हनी बॉट के ऊपर लेकर आओ, हनी बॉट होता क्या है वो उस चीज़ के ऊपर कुछ आप लेकर आओ। मैंने यहाँ पे हनी पॉट लिख दिया है, हनी बॉट होगा, ठीक है ना। तो हनी बॉट के ऊपर कुछ ऐसा सेशन लेकर आओ, तो इसलिए आज सेशन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर बताने वाला हूँ मैं हनी बॉट होता क्या है, किस तरीके से ये वर्क करता है और कैसे एक हैकर के लिए ये Trap की तरह काम करता है। तो वो सब चीज़ें आज हम कवर करने वाले हैं। बहुत प्रैक्टिकली साउंड होने वाला है, ठीक है ना। जो आपको पता है कि अपना जो भी सेशन होता है वो सब प्रैक्टिकली होता है। तो एक बार मैं अपनी आवाज़ सुन लेता हूँ, चलेगा चलेगा, ठीक है। अभी फुल आवाज फुल वॉइस आ रही है, चलो ठीक है गाइस, फटाफट एक बार तपन तेरी क्लास में आए तो प्रेजेंट एक बार डाल दे, प्रेजेंट से डाल दे ताकि क्लास को अपन स्टार्ट कर सके। और आज का सेशन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि अभी तक अपन ने क्या करा है कि अभी हमेशा अपन अटैकर पार्ट पे रहे, ठीक है ना, कि वो अटैक कर रहे हैं, अटैक कर रहे हैं, अटैक कर रहे हैं, पर एक हैकर को भी कोई Trap कर सकता है। वो Trap करने का बेस्ट तरीका क्या होता है कि हनी बॉट का यूज़ करना। तो आज सेशन बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर आप हनी बॉट को समझ जाएंगे तो you understand कि बॉस हैकर को Trap करा जा सकता है और किस किस तरीके से करा जाता है। आज मैं आपको पूरा सिनेरियो बताऊंगा। देखो हम लोग अटैकिंग पार्ट पे क्या करते हैं, when you run Nmap, Nmap जब रन करते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है और बैक एंड के पार्ट पे क्या होता है। भाई एक ब्लू टीम और रेड टीम वाला काम होता है, तो रेड टीमिंग जब आप करो तो ब्लू टीम उस टाइम पे क्या कर रही होगी, तो वो आज समझेंगे भाई। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है सेशन में बैठ के रहना है, एंड तक देखना, क्योंकि एंड तक प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन दिखाऊंगा मैं आपको हनी, हनी बॉट का। एक लिनक्स के ऊपर अपन हनी बॉट डालेंगे और उसके बाद फिर अपन उसको रन करेंगे। रन करके फिर अपन देखेंगे कि भाई अगर अपन अटैक कर रहे हैं, एनमैप रन कर रहे हैं, कोई भी एक्सप्लॉइट रन कर रहे हैं, उस कंडीशन में बैक एंड के अंदर एक ब्लू टीम का काम क्या होता है, कैसे वो आपके फुट फुटप्रिंट्स को ट्रेसेस ट्रेस करती है और उसके बाद उसके बिहाफ पे कुछ नए रूल्स को बनाए जाते हैं, ठीक है ना। रूल्स बनाने वाले पार्ट अपन अलग वीडियो में कवर करेंगे, पर हाँ Trap करने तक अपन आइडेंटिफाई कर लेंगे कि बॉस इस अटैक से, इस पर्टिकुलर चीज से हमारे पास अटैक आ रहा है। तो फटाफट एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, एक सेकेंड गाइस, ठीक है फटाफट एक बार, हाँ चलो ठीक है, कोर्स लिंक प्लीज। तो भाई कोर्स का लिंक मैंने चैट बॉक्स में डाल दिया, मैंने एक बार जाके फॉर्म भर देना। बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स आ चुके हैं, जुड़ चुके हैं अपने साथ में, बहुत अच्छी बात है। फटाफट एक प्रेजेंट से डाल दो चैट बॉक्स में ताकि मुझे पता चले कितने स्टूडेंट्स जो हैं वो ज्वाइन करके बैठे हैं। उसके अलावा एक और चीज़, फटाफट वीडियो को लाइक कर दो गाइस, कि ना वीडियो को <laughs> लाइक कर दे तो फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। फटाफट गाइस एक बार वीडियो को लाइक कर दे, फिर अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सारे सारे जितने स्टूडेंट्स एक बार वीडियो को लाइक कर दे, फोर्टीन लाइक्स है, अभी नाइनटीन लाइक्स हो गए, थर्टी सेवन लोग देख रहे हैं। एक थोड़ा सा लाइक्स आ जाए फिर अपन स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला प्रैक्टिकल सेशन, ठीक है। तो चलो बिना टाइम वेस्ट करे अपन स्टार्ट करते हैं। फटाफट एक बार वीडियो को लाइक कर दो ताकि अपने पास वीडियो से लाइक आ जाए और फिर अपन स्टार्ट कर सकते हैं सेशन को, ठीक है। आज का मैंने सेशन थोड़ा सा बना रखा है, सब आ चुके हैं यहाँ पे, चलो बहुत बढ़िया बात है। साउंड कम है, साउंड थोड़ा सा मैं थोड़ा धीरे बोल रहा हूँ, ठीक है ना, दो सेशन रन कर रहे हैं एक टाइम पे इसलिए, ठीक है ना। साउंड प्रॉपर आ रहा है, एक बार मुझे बताना चेक करके गाइस कि साउंड प्रॉपर आ रहा है नहीं आ रहा। फास्ट फास्ट साउंड सही है, बिल्कुल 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 बिल्कुल, चलिए ठीक है।
Present sir, present sir, present sir. Bhavesh, Bhavesh आ चुके हैं आज भाई, भावेश बहुत बढ़िया, बापी कैसे बढ़िया, ठीक है सर। वीडियो का लाइव अटैक तो रोकने का लिए बनाओ सर जी एक वीडियो भाई, ये लाइव अटैक को रोकने के लिए इस पर भी लेकर आएंगे सुसाइड हैकर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं। हमारा हनी बॉट जो है ना, लाइक करने के बाद ही सेशन देखते हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया, ठीक है। बिना टाइम वेस्ट करे अब स्टार्ट करते हैं फटाफट अपन। तो हनी बॉट के बारे में बात कर रहे हैं कि ना हनी बॉट जो है बेसिकली होता क्या है, वो होता है ना, आपने वाला गाना सुना है, आ जाने जो, नहीं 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 गलत गाना दिया मैंने, एक और गाना था मैं आज दिन में गुनगुना रहा था। तो मतलब ये जो है ना हनी बॉट, हनी बॉट करता क्या है बेसिकली, ये सिस्टम्स पे हम लोग इंस्टॉल करते हैं। ब्लू टीम जो होती है ना, जैसे मान लो कि आपकी कोई कंपनी है, दिखाता हूँ मैं एग्जांपल लेके, एक मैं पेंट ओपन करते हैं, पहले थोड़ा समझते हैं, उसके बाद फिर प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन में जाएंगे। एंड तक देखना, सारे सारे एंड तक देखना ताकि ये ना आपको पूरी चीज़ नजर आ जाए, ठीक है। तो जैसे लेट सपोज कि यहाँ पे अटैकर है, ये अटैकर हो गया अपना, ठीक है, इसको अटैकर बना लेते हैं। ये अपना सर्वर हो गया। वाला गाना सुना कितने लोगों ने सुना है? बहुत कम आ रही है, चलो ठीक है ठीक है, थोड़ा तेज बोल देता हूँ मैं, ठीक है ना। वाला गाना सुना तुम लोगों ने? आजा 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 आ आजा आजा मैं हूँ प्यार तेरा। तो बेसिकली आज जो है ना अटैक के अंदर वो होने वाला है भाई, क्योंकि ना जो बॉट्स बोलते हैं कि ना आप हनी बॉट बोलते हैं आओ अटैक करो, ठीक है ना। तो जैसे मान लो कि मैंने आपको एग्जांपल दिया है कि भाई ये जो है ना ये एक आपका सर्वर है, ठीक है ना। तो ये सर्वर हो गया आपका, दिख रहा होगा आपको। गाइस आवाज सही आ रही है मुझे बोल देना, अगर आवाज धीरे आ रही तो थोड़ा सा मैं थोड़ा सा तेज बोल दूंगा, ठीक है ना। Sir it is honey bot, अरे honey bot, honey bot pot मैंने जो लिखा है थोड़ा सा अट्रैक्टिव लिखा है इसलिए मैंने हनी पॉट कर दिया उसको, बाकी हनी बॉट ही है, ठीक है। तो ये आपका सर्वर हो गया। अब क्या हो गया, अटैकर, आपको पता है कि जब भी आप कोई अटैक करते हैं ना तो उस कंडीशन में क्या होता है कि कोई ना कोई पोर्ट के ऊपर ओपन कर, कोई पोर्ट के ऊपर, कोई सर्वर के ऊपर, मतलब कोई वेब सर्वर के ऊपर, कोई एफटीपी के ऊपर, कोई ईमेल सर्वर के ऊपर आप अटैक करते हैं, ठीक है ना। तो उस कंडीशन में सीधा अटैक कहाँ जाता है, सर्वर के पास जाता है। अब अटैकर ने क्या करा, अब यहाँ पे जो कंपनी ने क्या करा, तब कंपनी ने बोला तपन भाई यार ये एक ना हमारे सर्वर को जो अटैक करे पर अपन आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे कि भाई क्या अटैक करा जा रहा है, किस टाइम पे अ, मतलब अटैक करा जा रहा है और क्या उसके फुटप्रिंट्स है। तो उसके लिए उन्होंने क्या करा, एक डमी सर्वर बनाया। ये क्या है, डमी सर्वर, डमी सर्वर, ठीक है ना। ये डमी सर्वर का काम क्या है, इसके ऊपर भी उन्होंने कोई एप्लीकेशन होस्ट कर दी, ठीक है ना, एक वेब सर्वर बना दिया उन्होंने डमी का, ठीक है ना। तो डमी का वेब सर्वर बना दिया। अब सर्वर बनाने का क्या करा उन्होंने कि इसको इम्प्लांट कर दिया प्रोडक्शन के अंदर भी, ठीक है ना, प्रोडक्शन में इम्प्लांट कर दिया। अब उससे क्या हुआ कि बेसिकली जब कोई अटैकर अटैक करेगा ना तो वो पहले इसको अटैक करेगा, इसका रेंज ले लेते हैं अपन one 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 dot one two three one two dot one three dot one four, ठीक है ना, ये इसका आईपी एड्रेस है। और ऐसे ही इसी रेंज के अंदर दूसरा IP address one one one, sorry यहाँ पर डालता हूँ मैं one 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 dot one two dot one three dot one five, ठीक है ना। जब अटैकर अटैक करेगा, जैसे हम ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग करते हैं तो अपन अपन डोमेन के सब डोमेन्स निकालते हैं और फिर इनोमरेशन करते हैं। तो ऐसे ही हो सकता है कि इस डोमेन के ऊपर ये एक डोमेन है, जैसे मान लो कि डोमेन टेस्ट test dot com. समझना, पहले सिनेरियो को समझो कि भाई सिनेरियो होता कैसे, कैसे वो ट्रैप बिछाता है आपके लिए। तो अभी यहाँ पे अपन ट्रैपिंग का काम कर रहे हैं, समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, तो देखो यहाँ पे है ना अपन देखा टेस्ट डॉट कॉम। अब ये जो है ना डमी सर्वर, डमी सर्वर है हमारा डेमो डॉट टेस्ट, या फिर मान लो कि एडमिन डॉट टेस्ट डॉट कॉम, ठीक है, एडमिन इसको अपन रेड कर देते हैं, ठीक है। अब क्या हुआ, जब आपने रिकॉन करना स्टार्ट करा तो ना आपने अगर गूगल पे गए, पहला आपने स्टेप क्या करते हैं भाई, गूगल पे जाके अपन उसकी साइट निकालते हैं, ठीक है ना। स्टेप वन है आपका, स्टेप वन search engine. इस सर्च इंजन का आपने यूज करा, जैसे होगा गूगल, गूगल का आपने यूज करा उसकी वेबसाइट्स निकालने के लिए, ठीक है ना, या फिर आप विकीपीडिया का यूज करते हैं, ठीक है ना। ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे हम लोग रेड टीमिंग और ना ब्लू टीमिंग के दोनों पार्ट हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है ना। तो भाई रेड टीम क्या करती है और ब्लू टीम क्या करती है, ठीक है ना, समझ में आ रहा है। तो स्टेप नंबर वन पे अपन लोग गए गूगल के ऊपर, अपन ने कंपनी का नाम सर्च करा, उससे अपन ने डोमेन की इन्फॉर्मेशन निकाल ली, ठीक है ना, विकीपीडिया से निकाल ली। स्टेप नंबर टू में क्या करते हैं हम लोग, स्टेप नंबर टू पे क्या करेंगे, अगर हमें डोमेन मिल गया उसके बाद क्या निकालेंगे, फटाफट चैट बॉक्स में डालो मुझे एक बार कि अगर मान लो अपन ने गूगल से, गूगल से इन्फो, गूगल से अपन ने वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन निकाल ली, वेबसाइट का नाम निकाल दिया, तो नेक्स्ट स्टेप पे आप क्या करने पे जाओगे, फटाफट चैट बॉक्स में डालो नेटक्राफ्ट सब डोमेन, सब डोमेन इनोमरेशन करेंगे अपन, ठीक है ना। अब सब डोमेन इनोमरेशन करने के दौरान आपको पहले तो आपको ये सर्वर का नाम मिल गया था, ठीक है ना, इसके अंदर ये टेस्ट डॉट कॉम आपके पास आ गया। उसके बाद क्या हुआ कि आपने जब सब डोमेन इनोमरेट करा तो आपको क्या मिल गया, एक हनी पॉट मिल गया वहाँ पे। अब हनी पॉट जो मिला ना आपको पता नहीं है, पर वो क्या है admin dot test dot com पे उसने रजिस्टर कर रखा है, ठीक है ना। तो जैसे ही अब जैसे ही आपने ये देखा कि भाई test dot admin dot test dot com नाम से भी इंटरेस्टिंग है भाई, एडमिनिस्ट्रेशन कुछ ना कुछ होगा, तो उस कंडीशन में आपने अगर इसको टारगेट कर लिया। अब जब आप इसको टारगेट कर रहे हो ना तो उस टाइम पे आप एनमैप चलाओगे, पोर्ट स्कैन करोगे। सेकंड जो स्टेप आपका, थर्ड स्टेप जो जाएगा आप क्या करोगे, स्टेप थ्री, फिर आप पोर्ट स्कैन करोगे, ठीक है ना, फिर आप वर्जन इनम करोगे, ठीक है, यही चीजें हैं बिल्कुल जो बता रहा हूँ आपको। तो भाई बता दूं मैं आपको कि रेड टीम जो है ना, रेड टीम बाहर से एक्सटर्नल अटैक लगाती है कंपनी के अंदर, और ब्लू टीम अंदर रह के उसको आइडेंटिफिकेशन करती है, ठीक है ना। सो आप क्या करोगे, वर्जन इनोमरेशन करोगे और फिर है ना पोर्ट स्कैन करोगे। फोर्थ पॉइंट पे आप जाके क्या करोगे, उसके ना आ, उसके वल्नरेबिलिटीज ढूंढोगे, फाइंड एक्टिव एक्सप्लॉइट, और फिर उसका फाइंड एक्टिव एक्सप्लॉइट और फिर रन करोगे एक्सप्लॉइट, ठीक है ना। तो बेसिकली आप क्या करने वाले हैं कि भाई ये एक सीक्वेंस रहेगा हमारा, और फिर उसके बाद एक बार एक्सेस सिस्टम, ठीक है ना। फिर क्या होगा आपका स्टेप सिक्स के अंदर बैकडोर क्रिएशन, ठीक है ना, आप बैकडोर क्रिएट करोगे उसके अंदर, एंड फिर आपका सेवन नंबर पे क्या होगा, क्लियर फुटप्रिंट। सारे एग्री करते हैं, यही एक है ना मैथोलॉजी होता है जो कोई भी हैकर फॉलो करता है किसी भी सर्वर में एंटर करने के लिए। समझ में आ रहा है वाली चीज? बिल्कुल कोई भी डाउट है तो बिल्कुल चैट बॉक्स में डाल देना, अगर टॉपिक से रिलेटेड होगा तो हैंड टू ले लूंगा मैं आपको, ठीक है ना। सो ये जो है ना, ये बेसिकली एक है ना मैथोलॉजी है, कोई भी हैकर इसको फॉलो करता है। पहले सर्च इंजन पे जाएगा, गूगल पे जाके वो साइट कंपनी के बारे में सर्च करेगा, कंपनी की साइट से सर्च करने से उसको एक वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है ना। वेबसाइट की इन्फॉर्मेशन मिलने के बाद फिर क्या करेगा वो, उसके साइट की इन्फॉर्मेशन मिल गई, फिर सब डोमेन इनोमरेशन करेगा, सब डोमेन इनोमरेट करने के बाद फिर वो पोर्ट स्कैन करेगा, कितने पोर्ट ओपन है, उसके बाद फिर उसके वर्जन कौन कौन से अवेलेबल है वो आइडेंटिफाई करेगा। अगर वर्जन आउटडेटेड है तो उसके एक्टिव एक्सप्लॉइट ढूंढा जाएगा, और एक्टिव एक्सप्लॉइट मिल गया तो फिर उस सिस्टम सिस्टम में बैकडोर एक है ना आ, मतलब अटैक करके उस सिस्टम में एक्सेस करने की कोशिश करेगा। मतलब अगर अगर आपको आ, उसका वर्जन मिल गया है तो ऑब्वियसली बात है एक्सप्लॉइट मिल गया है, तो आप एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करोगे मेटा एक्सप्लॉइट का यूज करते हुए। उसके बाद फिर क्या, क्या करोगे, अगर एक बार सिस्टम में एंटर कर गए तो आप बैकडोर क्रिएट करने की कोशिश कोशिश करोगे या फिर प्रिविलेज एस्केलेशन करने की कोशिश करोगे, और प्रिविलेज एस्केलेट कर दिया तो फिर क्या करोगे आप अपने फुटप्रिंट्स को आप रिमूव कर दोगे। तो ये प्रॉपर स्टेप होता है, सेवन स्टेप के अंदर हमारा सर्वर hacking जो है ना वो कंप्लीट होता है। ये ये सारे सारे स्टेप्स होते हैं हमारे सर्वर hacking के। सही बात है, सब मानते हैं बॉस इसको, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे अपन समझते हैं ये सर्वर hacking के स्टेप्स हो गए हमारे। Thank you so much Raina भाई रिप्लाई करने के लिए, रेड टीम और है ना ब्लू टीम में डिफरेंस देने के लिए बहुत अच्छी बात है। सर्वर hacking के ये स्टेप्स दे रखे हैं पूरे पूरे ऊपर से लेके नीचे तक, ठीक है ना। अब क्या करना है अपन को, ये देखो यहाँ पे मैं एक छोटा सा बना था डायग्राम, ठीक है, ये हो गया अपना, तो ये स्टेप्स हो गया। अब अपन को करना क्या है बेसिकली कि अब अपन को करना क्या है बेसिकली, यहाँ पे जो अटैक हो रहा है ना, अब अटैकर ने अपन मतलब अपन ब्लू टीम में अपन अपन को ये जानना है कि तपन भाई अपन को ये देखना है कि कितने लोग अटैक कर रहे हैं, समझ में आ रहा है, मतलब कि कितने लोग अटैक कर रहे हैं अपने सिस्टम पे और वो क्या फुटप्रिंट्स हैं उनके, वो अपन को आइडेंटिफाई करना है। तो अपन ने क्या करा, एक डमी सर्वर लेकर आए। ये डमी सर्वर जो है ना, ये होता है आपका हनी बॉट। अब ये डमी सर्वर करता क्या है, अब इसके अंदर भी अलग अलग टाइप्स के होते हैं, तो फटाफट पहले एक बार पीडीएफ को गो थ्रू कर लेते हैं। समझ में आ गया आपको हनी बॉट, समझ में आ गया भाई हनी बॉट हम क्यों सेटअप करते हैं? अरे जोकर डॉट ई भाई थोड़ा लेट आए हैं आप आज आप, ठीक है ना। तो बेसिकली आज अपन हनी बॉट के बारे में बात करें, और हनी बॉट हमने यहाँ पे थोड़ा एक लाइव एनवायरनमेंट बताया मैंने आपको कि भाई अटैकर होता है, एक सर्वर होता है, और हम लोग क्या करते हैं कि भाई एक है ना सब डोमेन के ऊपर अपन ने हनी बॉट डाल दिया, जिसका काम क्या है कि वो अटैकर के फुटप्रिंट्स को कैप्चर करेगा, ठीक है ना। तो वो चीज़ है।
ठीक है, अब क्या है बेसिकली आपने बोला कि तपन सर ये समझ में आ गया अपन को, कितने लोगों को समझ में आ गया, फिर से समझा दो भाई, ठीक है, ऑल क्लियर, ऑल क्लियर, ठीक है, और देखो ऑल क्लियर, कितने लोगों को समझ में आ गया, थोड़ा चैट बॉक्स में डाल दो, अदरवाइज आपसे रिपीट करूंगा मैं। हनी बॉट्स नहीं समझा, कोई दिक्कत नहीं है। पोर्ट का लैब करना सर, पोर्ट्स, अरे भाई अभी पोर्ट्स वगैरह नहीं चल रहा, अभी जो टॉपिक चल रहा है इससे टॉपिक रिलेटेड पूछो। समझ में आया क्या आपको, बताओ फटाफट एक बार चैट बॉक्स में, बट उसमें डाल दो कि ये समझ में आया नहीं आया। जो लेट आए उनको नहीं आएगा बिल्कुल, क्योंकि ना थोड़ा पीछे हो गया ना आप। सर ऑल क्लियर, चलो ठीक है, और, और देख लेते हैं और कितने लोगों को क्लियर है। क्लियर सर क्लियर, भावेश ठीक है, बापी ने क्लियर बोल दिया, ठीक है, नीरज को नहीं आया, कोई दिक्कत नहीं है, ओम नशा रिपीट भाई। अब देखो आ, इसके लिए पहले आपको ये समझने की जरूरत है कि भाई हनी बॉट, हनी बॉट होता क्या है बेसिकली, कि हनी बॉट जो है ये एक है ना डमी सर्वर है, जिसका काम क्या, जिसका, जिसको अटैक, जिसको कंपनीज यूज करती है ताकि कंपनीज अटैकर के फुटप्रिंट्स को आइडेंटिफाई कर सके, भाई वो कौन सा अटैक लगा रहा है, वो क्या यूजर नेम पासवर्ड डाल रहा है, वो सब चीज़ें आइडेंटिफाई कर सके। तो इसको क्या करना पड़ता है, हमने एक डमी सर्वर बनाया, एक टेस्ट सर्वर बनाया और उसको हमने एक प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में डाल दिया, ठीक है ना। तो यहाँ पे admin dot test dot com ये हमारा क्या है, हनी बॉट है, ठीक है। अपन ने इसको इंप्लांट कर दिया। अब इंप्लांट करने के बाद क्या होगा कि जब भी अटैकर कोई फुटप्रिंट करेगा ना, तो भाई फुट, फुटप्रिंटिंग करने के दौरान वो क्या करेगा, साइट पे जाएगा, इनमरेशन करेगा, डिटेल निकालेगा और फिर उसको ये वाला, ये वाला क्या ना सर्वर मिल जाएगा। उस सर्वर पे वो अटैक करने जाएगा, अटैकर के ये, ये सारे स्टेप्स वो फॉलो करता है। अटैक करने जाएगा तो ऑब्वियसली बात है वो जैसे अटैक करेगा, इंटरेक्ट करेगा, वो सर्वर जो है ना उसकी सारी लॉग क्रिएट कर लेगा, अपने पास स्टोर कर लेगा, ठीक है ना। तो जैसे ही वो स्टोर करेगा तो उस स्टोर करने से जो हम, हमें पैटर्न मिलेगा ना, उसके बिहाफ पे हम लोग सिक्योरिटी के हिसाब से फायरवॉल पे रूल डेवलप कर सकते हैं या फिर कोई सिक्योरिटी और इंप्लीमेंट कर सकते हैं इसको प्रिवेंट करने के लिए। हमें पता चले कि हैकर किस टाइप का अटैक परफॉर्म करना चाह रहा है। तो हनी बॉट का काम बेसिकली ये होता है कि वो कैप्चर करता है उन, उन सारे फुटप्रिंट्स को जो अटैक अटैकर अटैक परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। आ जाए पीडीएफ पे वापस से। अब देखो यहाँ पे, ठीक है, तो अब हनी बॉट जो है क्या, honeypot are generally hardware और software that are deployed by the security department of any organization to examine the threats that are processed by the attacker. अब बेसिकली क्या दे रखा है इसके अंदर, आ, अब जिसमें बताया, बता रखा है भाई हनी बॉट जो है ना बेसिकली होता क्या है कि ये एक हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर, मतलब ये दोनों फॉर्म में आता है, ये हार्डवेयर भी आ सकता है, ये सॉफ्टवेयर भी आ सकता है, ठीक है ना, दोनों फॉर्म में आता है। और इसको इंप्लीमेंट कौन करता है, सिक्योरिटी डिपार्टमेंट। जो सिक्योरिटी डिपार्टमेंट जिस, जिस भी कंपनी का सिक्योरिटी डिपार्टमेंट होगा ना, वो उसको इंप्लीमेंट करेगा, ठीक है ना, ताकि क्या कर सके, वो एग्जामिन कर सके थ्रेट्स को। थ्रेट्स मतलब कि जो भी नए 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 इश्यूज जनरेट हो रहे हैं नेटवर्क के अंदर, जो अटैकर जब अटैक कर रहा है तो उससे होने वाले नए नए थ्रेट्स को वो एग्जामिन करता है। एग्जामिन मतलब एनालिसिस करता है कि भाई, भाई किस तरीके से अटैकर, आज देखो उसका अटैक लग नहीं रहा, इसका मतलब ये नहीं ना कभी लगेगा नहीं, हो सकता है कुछ टाइम के बाद जाके अटैक लग जाए उसका, ठीक है ना। तो वो चीज चेक करने का काम आता है honeybot हमारा। अब इसके अलग अलग टाइप्स होते हैं honeybot के, अपन ये देख लेते हैं। तो पहला दे रखा है यहाँ पे लो इंटरेक्शन honeybot। तो लो इंटरेक्शन honeybot मतलब क्या है, they match they match a very limited number of services and application that are present on the network or on the system. This type of honeybot, honeybot can be used to keep track of a UDP, TCP, ICMP ports and services. So basically low interaction honeybot में क्या होता है कि जैसे मान लो कोई पोर्ट ओपन कर दिया एक सर्वर का, ठीक है ना। अब क्या होगा, जैसे पोर्ट उसने ओपन कर दिया उसकी वजह से क्या होगा, जब आप अटैक लगाओगे ना तो उस पोर्ट के ऊपर उस पर ज्यादा इंटरेक्शन नहीं कर पाएगा। सिर्फ पोर्ट ओपन है, आपने पिंग करा, उसने कैप्चर कर लिया रिक्वेस्ट, दैट्स इट, उससे ऊपर कुछ नहीं कर पाएगा। मतलब एक पोर्ट ओपन करना, उस पर कोई सर्विस चालू नहीं करनी अपन को बस, ठीक है ना। मतलब सर्विस मतलब इन द सेंस कि जैसे वेब सर्वर चल रहा है पर वेब एप्लीकेशन अवेलेबल नहीं, बस पोर्ट नंबर 80 ओपन कर रखा अपन ने, ठीक है ना। This is called low interaction honeypot, जहाँ पे अटैकर सिर्फ आपके आईपी एड्रेस से इंटरेक्ट कर पाएगा, पोर्ट पे ट्रैफिक भेज पाएगा, पर वो कोई सर्विसेज एक्सेस नहीं करता। जैसे मान लो वेब सर्वर नहीं चला पाएगा, वेब एप्लीकेशन नहीं चला पाएगा उस सर्वर के ऊपर, वेब सर्वर तो है, पोर्ट नंबर 80 भी ओपन है, पर वो वहां पे कोई एप्लीकेशन अपन ने होस्ट नहीं कर रखी, ठीक है ना। तो वो चीज दे रखा है। उसके अलावा देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, सेकंड जो टाइप दे रखा है वो क्या है, मीडियम इंटरेक्शन honeybot. अब मीडियम इंटरेक्शन का मतलब क्या होता है, they are based on a intimating real time operating system and have all the application and services of a target network. मतलब कि ये कहना रियल टाइम मशीन की तरह, ऑपरेटिंग सिस्टम की तरह काम करता है ये, और उस पर सारी चीजें होती है। They tends to capture more information and their purpose to is to stall the attacker so that organization uh, get more time to respond appropriate to the threats. अब इसमें क्या दे रखा है कि बेसिकली जितना इंटरेक्ट करेगा ना अटैकर, जितना बेसिकली आप उसको इंगेज कर देंगे आपकी डमी एप्लीकेशन के साथ में ना, जितना जितने चैलेंजेस उसके डमी एप्लीकेशन में होगा ना, तो उतना टाइम आपको मिल जाएगा उसके भी उसके बिहाफ पे कुछ प्रिपेयर करने के लिए। लेट सपोज कि कोई जैसे होता है कई बार आपने देखा होगा कि कोई ऑर्गेनाइजेशन के पीछे हैकर ही पड़ गया, आए दिन साइट उसकी डाउन हो रही है, हैक हो रही है, बार बार उसका बार बार सर्वर का जा रहा है, तो उस कंडीशन में अब कंपनियां करती है कि वहां पे लाके honeybot डाल देती है। अब honeybot डाल दिया वहां पे, उससे क्या होगा कि भाई अटैकर जो है ना honeybot को उसको हनी उसने ना रिक्वेस्ट भेजी, honeybot ने उसका रिस्पॉन्स कर दिया, honeybot एक डमी सर्वर हो गया, कोई एप्लीकेशन होगी, बगी एप्लीकेशन जिसे हम बोल सकते हैं, या बगी सर्वर, जैसे मेटाएक्सप्लॉइटेबल 2 है ना, ये हमारा एक honeybot टाइप का ही है, ठीक है ना, जो बेसिकली बगी है और उसके अंदर इनबिल्ट कमियां हैं। ऐसे ही DVWA का नाम सुना होगा आपने, DVWA, डेमोडो, टेस्ट फायर, ये सब क्या है, honeybot टाइप के ही है, जहां पे हम कोई अटैक करेंगे ना, जैसे दिखाता हूं मैं आपको कि एक सेकेंड, तो जैसे मेटाएक्सप्लॉइट चालू कर लेता हूं मैं एक बार, ये आज नया इंस्टॉल करा है, इसको तो बंद कर देता हूं मैं, ठीक है। अब जैसे मान लो कि ये है मेटाएक्सप्लॉइटेबल, दिखा देता हूं मैं आपको, वैसे स्टार्ट करते हैं। Thank you so much D R gaming twenty rupees का सुपर चैट देने के लिए। बता रहे भाई, बता रहे, बता रहे अभी भाई डिटेक्ट करने के लिए, अगर आपको डिटेक्ट करना है हनी पॉट को नेटवर्क के अंदर तो सबसे बेस्ट काम है नेसस चला लो, नेसस आइडेंटिफाई कर देगा उसको। भाई मैं जो लैपटॉप यूज कर रहा हूँ ये है निट्रो, निट्रो फाइव, इस तरह का निट्रो फाइव, बत्तीस जीबी रैम। अब जैसे आपको दिख रहा है ना ये मेटास्प्लॉइटेबल मैंने बहुत बार अपनी, आ, आ, अपने वीडियोस में भी डाला है मेटास्प्लॉइटेबल 2 को। इवन इसकी वेब, इसकी, इसकी पूरी ना सीरीज हमने अवेलेबल कर रखी है जितने, जिन लोगों ने मेंबरशिप ले रखी है, जिन्होंने सेवन नाइनटी नाइन वाली मेंबरशिप ली है, तो पंद्रह के पंद्रह वीडियोस को हमने खोल दिया है, ठीक है ना। दो तीन दिन में आपको अपडेट हो जाएगा वो, ठीक है ना। और बाकी अभी पांच वीडियो तो आ चुकी है इसके ऊपर हमारी मेंबरशिप वालों के लिए। इसमें चेक करता हूँ मैं, I F config करता हूँ मैं। अगर हनी बॉट सॉरी सॉरी अगर हनी बॉट पर विजिट ना करे हैकर तो उस कंडीशन कुछ नहीं होने वाला। अब देखो ये वहाँ पे क्या दे रखा है one nine two one sixty two two zero dot one thirty two, तो, तो वन थर्टी टू इसका क्या है कि ना, वन थर्टी टू इसका सर्वर का आईपी एड्रेस है। तो मैं क्या करता हूँ वन थर्टी टू यहाँ पे डालता हूँ ब्राउजर में, क्योंकि देखो वेब सर्वर ओपन है ना इस पे, तो एक बार मैंने डाला, अब दिख रहा है ये, इस पे बस इतना सही है, ठीक है। तो मतलब मैं ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन ले नहीं पाऊंगा, बस वेब सर्वर चल रहा है और हो सकता है कि बस कुछ डिटेल इन्फॉर्मेशन मिले, कोई एप्लीकेशन नहीं होस्टेड है। अब जैसे यहाँ पे देखो अपने एप्लीकेशन भी होस्ट कर रखी है, देखोगे ना आप नीचे, तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन भी होस्टेड मिल जाएगी। अभी जैसे मान लो अगर इन केस ये नीचे की एप्लीकेशन जो दिख रही है ना आपको, अगर ये ना होती तो ये लो इंटरेक्शन हनी बॉट में आ जाता। पर देखो नीचे की एप्लीकेशन भी, जैसे मैं यहाँ पे क्या डीवीडब्ल्यू, ये पूरा लॉगिन पेज मिल गया, यहाँ पे मैं पूरा पूरा का पूरा लॉगिन कर पा रहा हूँ, ठीक है ना। अब ये हाई इंटरेक्शन हो गया, समझ में आ रहा है आपको हाई इंटरेक्शन लो इंटरेक्शन के अंतर क्या होता है कि लो इंटरेक्शन के अंदर बिल्कुल लिमिटेड एक्सेस मिलेगा आपको, सिर्फ क्या मिलेगा कि बस आपको आईपी है, पोर्ट ओपन है, बस that's it, ठीक है ना, कुछ नहीं। भैया मैंने आपकी वजह से सेकंड बाउंटी भी लगने वाली है, मैंने थोड़े दिनों के आ, पहले, पहले आपको ट्विटर पर भी टैग किया था, आपको याद है क्या? अरे बिल्कुल मेहुल भाई, बिल्कुल याद है यार, थैंक यू सो मच भाई कि आपकी है ना हमारी वजह से सेकंड बाउंटी लग रही है। बेसिकली हमारा तो कुछ हाथ नहीं है उसके अंदर, पर हाँ आपकी मेहनत बहुत है उसके अंदर, तो definitely wish you very best of luck. आप आगे भगवान करे आपको बहुत सारी बाउंटीज मिले एंड हम लोग हमेशा आपके साथ में रहेंगे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या देखा है, अब ये जो है ना यहाँ पे आप लॉग इन कर पा रहे हो, दिख रहा है आपको एक, अगर मान लो लेट सपोज थोड़ा समझ लो इसको कि हाई इंटरेक्शन लो इंटरेक्शन क्या होता है और है ना मीडियम इंटरेक्शन क्या होता है। एग्जांपल देता हूँ, बैक करता हूँ मैं। अगर मान लो सिर्फ पोर्ट उसका ओपन होता, अगर सिर्फ पोर्ट ओपन होता और है ना उसके ऊपर कोई भी एप्लीकेशन होस्टेड नहीं होती, ब्लैंक पेज इस टाइप का होता, ब्लैंक पेज अगर ऐसा, या फिर ऐसा ही होता सिर्फ खाली, है ना, कुछ नहीं होता, नीचे कुछ भी नहीं एप्लीकेशन होती, तो ये बिल्कुल लो इंटरेक्शन में आता है।
ठीक है ना, लो इंटरेक्शन में आता है, बिल्कुल लो इंटरेक्शन, क्योंकि इसमें इंटरेक्ट नहीं कर पा रहे ना, सिर्फ पोर्ट ओपन है और कुछ नहीं कर पा रहे ना, घुस पा रहे हो, कुछ भी नहीं कर पा रहे। अगर इन केस ऐसा कोई लॉगिन पेज होता पर लॉगिन पेज ही होता बस वहां पे, ठीक है ना, तो ये मीडियम इंटरेक्शन हो गया, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको ये मीडियम इंटरेक्शन, क्योंकि यहाँ पे एक लॉगिन पेज है, ग्राफिकल दिख रहा है आपको, यहाँ पे आप ब्रूट फोर्स कर सकते हैं, मतलब कुछ करने के लिए है ना यहाँ पे। तो आपने जैसे यहाँ पे एडमिन एडमिन मतलब डाल के आप ट्राई कर रहे हो, अपना ब्रूट फोर्स लगा रहे हो, वो सब चीजें आप कर पा रहे हो। This is called medium interaction, जहाँ पे कुछ इंटरेक्शन तो है आपका। पहले वाले में तो स्टैटिक पेज था, उसमें तो कुछ भी नहीं कर पा रहे थे, यहाँ कम से कम डायनामिक कॉन्टेंट है, फॉर्म दे रखा है, यहाँ पे कुछ डिटेल डाल सकते हो, कुछ अटैक लगा सकते हो, this is called medium interaction. अब एक होता है जैसे मैंने यहाँ पे डाला यूजर नेम पासवर्ड और फिर मैं इसमें अब देखा ये मैंने करा ना, तो अभी ये मीडियम इंटरेक्शन हो गया क्योंकि ये मेरे रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, और जैसे ही मैं लॉगिन कर लिया ये हाई इंटरेक्शन हो गई, क्योंकि यहाँ पे एप्लीकेशन में एंटर भी कर पा रहा हूँ और सारा काम भी कर पा रहा हूँ। समझ में आ रहा है आपको? तो इस लेवल पे बेसिकली क्या होता है कि ये जो ये जो है ना, ये तीन टाइप के इंटरेक्शन दिखा दिए मैंने, सबको क्लियर होंगे तीन तीनों इंटरेक्शन। पहला इंटरेक्शन लो इंटरेक्शन, जहां पे सिर्फ पोर्ट ओपन होगा कुछ और सर्विस चल रही होगी, भाई कुछ होस्टेड नहीं होगा उसके ऊपर। सेकंड वाले पे होस्टेड होगा, लॉगिन पेज दे रखा होगा पर लॉगिन नहीं हो पाएगा, तो मीडियम इंटरेक्शन। और हाई इंटरेक्शन के अंदर आप एप्लीकेशन में घुस जाओगे, जो मर्जी पड़े वो कर लोगे। ये तीन तरीके के हमारे honeybot होते हैं, ठीक है। थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ इसको। और देखा हाई इंटरेक्शन, हाई इंटरेक्शन मतलब कि they are the genuine software, vulnerable software. Vulnerable software समझ में आ रहा है, मतलब कि जिसके अंदर इनबिल्ट कमी है, जैसा अभी डीवीडब्ल्यू है, क्या है ये एक एप्लीकेशन जिसमें इनबिल्ट कमी है, ठीक है ना, that is running on a real operating system. भाई एक ऑपरेटिंग सिस्टम पे आपने इसको होस्ट कर रखा है with various application that are that a production system would generally have. तो basically production server, production server मतलब कि जो इंटरनेट फेसिंग है, जो सारे कस्टमर के लिए ओपन कर रखा है, वहां पे आपने इसको होस्ट कर रखा है इस बगी सिस्टम को। तो ये क्या हो जाएगा, and the information gathered using these honeypot is very resourceful but they are difficult to maintain. और ऑब्वियसली बात है ना, जिसको आपने प्रोडक्शन सर्वर में डाल रखा है और वो बगी सिस्टम है, तो अटैकर ने उसको एक्सप्लॉइट करके अगर अंदर घुस गया, मतलब हाई इंटरेक्शन है, अंदर घुस गया, हो सकता है आपके नेटवर्क में रखे दूसरी एप्लीकेशन को भी इंपैक्ट कर दे। तो इसको, इसलिए इसको मेंटेन करना बहुत मुश्किल है, सब मेंटेन नहीं कर पाते honeybot हाई इंटरेक्शन वाले को अपने मेन नेटवर्क में रख के, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट चैलेंज होता है क्योंकि आपको इसको मेन नेटवर्क में रखना पड़ता है। आई थिंक ये तीनों चीजें क्लियर हो गई होंगी आपको बिल्कुल आसान तरीके से, लो इंटरेक्शन, हाई इंटरेक्शन और मीडियम इंटरेक्शन, तीनों चीजें क्लियर होंगी, ठीक है ना। फटाफट एक बार चैट बॉक्स में डाल दो, सारा क्लियर है या नहीं है गाइस, फटाफट एक बार चैट बॉक्स में डाल दो ताकि अपन फिर स्टार्ट करें। अब बात करते हैं कि तपन भाई ये समझ में तो आ गया भाई, थ्योरी तो समझ में आ गई, पर प्रैक्टिकल की बात करें तो कैसे करेंगे इसको भाई। इंटरेक्शन इंटरेक्शन समझ में आ गया, पर अब इंटरेक्शन के बाद में प्रैक्टिकल कैसे करना है, मतलब तपन भाई की हैकर हैकर चोरी करने के लिए जितना घर में अंदर घुसता जाएगा उतना पकड़ आ, पकड़े जाने का उतना ही खतरा बढ़ता जाएगा। बिल्कुल ओम नमः शिवाय ने इसको बिल्कुल हिंदी के अंदर बहुत सही सिंपल तरीके से समझा दिया है। मतलब तपन भाई कि हैकर चोरी करने के लिए जितना ही घर के अंदर घुसता जाएगा उसको पकड़ने, उसके, उसके पकड़े जाने का उतना ही खतरा बढ़ता जाएगा। बहुत बढ़िया, इसको मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। ठीक है भाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ये रख लिया अपन ने।
भाई हनी बॉट को इसलिए रखते हैं ताकि अपन उसके बारे अपन ये अपन डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक्स समझ पाए कि वो अटैकर किस टाइप की टेक्निक्स हमारे रियल सिस्टम पे भी चला सकता है। Akash brute force already available है हमारे अदर यूट्यूब अदर वीडियोस पे, ठीक है। अब यहाँ तक तो अपना थियोरेटिकल हो गया, अब let's do the practical. Practical वाला पार्ट समझते हैं अपन। भाई ऑलरेडी मैं दो बार रिवाइज कर चुका हूँ आयुष भाई, मैं ऑलरेडी दो बार रिवाइज कर चुका हूँ, अब मैं और रिवाइज करूंगा ना तो फिर जो जो ऑडियंस पहले से बैठी हुई ना वो बोर हो जाएंगी, तो एक बार आप थोड़ा पीछे आके वीडियो को देख लेना, ठीक है ना। तो अब इधर आते हैं अपन वापस से। तो अब क्या करने वाला हूँ मैं यहाँ पे आ, काली की बात कर लेते हैं। ये kali linux है हमारा, इसको मैं व्यू कर देता हूँ फुल पे, ठीक है। और मैं कमांड डालता हूँ आपको, एक हनी बॉट हमने डाउनलोड करा है, पेंटेस्ट नाम से होता है, पेंटेस्ट 1.8 के नाम से मिलेगा आपको, ठीक है ना। पेंटेस्ट 1.8 के नाम से बहुत अच्छा हनी बॉट है, आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। लाइनक्स के लिए kali linux अगर आप यूज कर रहे हैं तो उस कंडीशन में मैं इसे कमांड जो है वो आपको देता हूँ मैं ना, ताकि अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो वो आप आराम से कर सके। इवन इसको कम्युनिटी पोस्ट में भी डालता हूँ मैं, ताकि भाइयों को, जितने भी दोस्त वगैरह हैं अपने, उनको कोई इशू है ना चलाने में तो दिक्कत ना आए। Pen test sorry pent box honeypot, ठीक है ना। आपसे मैं जो भी कमांड वगैरह होगा ना मैं डायरेक्ट इधर शेयर कर दूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो समझने के लिए, ठीक है ना भाई। Thank you so much Akash भाई, ठीक है। देखो यहाँ पर आ गया। अब देखो ये जो है ना ये बहुत तगड़ा, मतलब एक, एक नंबर का आप देखोगे ना तो बहुत शानदार है, पेंट बॉक्स के नाम से आता है, ठीक है ना। डाउनलोड नहीं करना बाबा, पेंट बॉक्स के नाम से, ठीक है ना। तो आप इसको, आप इसको यूज कर सकते हैं, ये बहुत प्यारा वो है, क्या नाम है, हनी बॉट है। इसके ऊपर आप सारे काम कर सकते हैं और इसके अंदर बहुत डिटेल में बहुत सारी चीजें दे रखी है, ठीक है ना। तो ऐसा नहीं कि भाई ना एक दो चीजों के लिए काम आएगा, ये बहुत बढ़िया है, ठीक है ना। इसके अंदर आपको क्रिप्टोग्राफी टूल मिल जाएंगे, इसमें आपको नेटवर्क के टूल्स मिल जाएंगे, वेब के टूल्स मिल जाएंगे, आईपी ग्रैबर मिल जाएगा आपको, इसके अंदर जियो लोकेशन आईपी मिल जाएगा, मास अटैक मिल जाएगा, वो सब चीजें आपको मिल जाएगी इसके अंदर ही, ठीक है ना। तो वो अभी अपन करने वाले हैं, इसको पूरा डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ पूरा प्रैक्टिकली मैं आपको। इसमें हम समझेंगे दोनों चीज। एक तरफ अगर मान लो अपन चलाते हैं ना कि भाई आ, एक तरफ अगर अपन चलाते हैं ना एन मैप, तो और अपन सोचते हैं कि अपन कोई पकड़ नहीं पाएगा, तो भाई पीछे देखो पीछे होता क्या, तो वो दिखाने वाला हूँ मैं आपको, ठीक है। जिनको कोई कोर्स वगैरह करना है भाई, चैट बॉक्स में मैंने फॉर्म दे रखा है, जाके भर देना। जिनको कोई कोर्स करना है, cyber security कोई कोर्स करना है, कोई डिप्लोमा करना है, चैट बॉक्स में फॉर्म गिवन है मैंने, ठीक है ना, तो वहां जाके आप फॉर्म वॉर्म भर देना, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, क्लियर।
पेन बॉक्स डाउनलोड करना सिंपल, इसको बस डाउनलोड कर लो, एक्सट्रैक्ट कर लो और फिर यूज कर लो, खत्म बात, इतना ही है। अभी मैं पेन बॉक्स, पेन बॉक्स 1.8 के अंदर फोल्डर के अंदर हूँ और यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ, ठीक है ना, dot slash pen box dot R B, Ruby में लिखा हुआ है, रूबी के अंदर, रूबी लैंग्वेज में लिखा हुआ है ये, ठीक है ना, जो स्क्रिप्ट है, ठीक है ना। तो ये जो टूल को आपको रन करने के लिए यूज करना पड़ेगा dot slash pen box dot R B, ठीक है। एंटर मारते हैं, एंटर मारने दिख रहा होगा आपको यहाँ पे बहुत सारी चीजें पूछना शुरू कर दिया। पेन बॉक्स 1.8 आ गया यहाँ पे, ठीक है ना। उसके बाद अब ये पूछ रहा है cryptography tools, network tools, web tools, अलग अलग दे रखे, mass attack, licence and contract and exit, ठीक है। तो मैं अभी क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे नेटवर्क टूल्स पे जाने वाला हूँ कि भाई मुझे नेटवर्क टूल्स चाहिए, तो मैंने 2 कर दिया, एंटर। ये बहुत ईजी है ना, मतलब कि यार यहाँ पे सिर्फ कमांड टाइप करो, मतलब 1 2 3 1 2 3 डालते रहो और चलता रहेगा सारा। नेट डोज टेस्ट अगर आप बोलोगे ना तो इसके मैं इसके ऊपर इसकी पूरी मतलब इसके अलग अलग फीचर्स के ऊपर मैं बहुत सारी वीडियोस लेकर आ सकता हूँ अगर आप बोलोगे तो मुझे, ठीक है ना। तो वो देखा कि देखो नेट डोज टेस्टर देखा है, वो आप है ना वीडियो के एंड में बोलना, मतलब वीडियो जब खत्म हो जाएगा ना तो उसके बाद जाके डाल देना आप, ठीक है। इवन अगर, अगर आप इंस्टाग्राम पे तो प्लीज हमें फॉलो कर सकते हैं, चैट बॉक्स में मैंने लिंक डाल दिया उसका, ठीक है। अब देखो यहाँ पे टीसीपी पोर्ट स्कैनर और हनी पॉट, तो हनी पॉट देखो यहाँ पे दे रखा है हमारे पास, ठीक है ना। ये हनी बॉट भी आता है और हनी पॉट भी है, दोनों तरीके से होता है ये, ठीक है। तो हनी पॉट दे रखा है तो हनी पॉट 3 नंबर पे है, तो एंटर मार देते हैं अपन 3। मोहम्मद किस्मत ने बहुत अच्छा कमेंट करा, मैं पढ़ के आपको सुनाना, सुनाना, सुनाना चाहूंगा। माशाअल्लाह सर आप प-, पढ़ाते हैं ना सर, बहुत ही अच्छा लगता है और बोरिंग थोड़ा सा भी फील नहीं होता है। वीडियो बनाते रहिए, हम सब लोग फुल्ली सपोर्ट करते रहेंगे। I am happy sir, thank you so much Kismat भाई, ठीक है ना। मैं भी चाहता हूँ कि ऐसे ही आप लोग सपोर्ट करें और मैं आपको ऐसे ही अच्छे से अच्छे नॉलेज कंटेंट ला ला के देता रहूँ, मेरा भी यही है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या दे रखा है कि फास्ट ऑटो कॉन्फ़िगरेशन। अब देखो यहाँ पे दो ऑप्शन दे रखे हैं, आइदर आप मैनुअली कॉन्फ़िगर करें इस हनी पॉट को, या फिर मान लो कि आप फास्ट ऑटो कॉन्फ़िगरेशन पे ले, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन पे लेके जाओगे तो ऑब्वियसली बात है भाई ये क्या करने वाला है आपका, जैसे आप ऑटो कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो उस कंडीशन के अंदर ये पोर्ट नंबर 80 पे वेब सर्वर चालू कर देगा आपका, ठीक है। तो वेब सर्वर चालू करने के बाद फिर ये वेब सर्वर के ऊपर ही आप फुटप्रिंट करेंगे। तो मैं दोनों तरीके से दिखाऊंगा अभी आपको, ठीक है ना। विंडोज अभी अपना चालू कर लेते हैं अपन, ठीक है ना। इसको बंद कर देता हूँ मैं अभी, काली चल रही है हमारी, पैरेट चलानी पड़ेगी मुझे, एक और पैरेट भी चालू कर लेता हूँ मैं, ठीक है ना। ऐसे अब आकाश भैया कहाँ रह गए थे वे, तीन दीवारों के साथ में क्या कर रहा था, ठीक है। अब देखो ये पैरेट भी चालू कर रहा हूँ मैं। हमारा जो अटैकिंग मशीन है, मतलब अटा-, जो हमारा टारगेट है, जो हनी बॉट हमारा बना हुआ है, वो कौन है, हमारा kali linux, ठीक है ना। समझ लो पहले इस, अ, सिनेरियो को, एक बार मैं समझा देता हूँ इसके अंदर तुम्हें पेंट में भी बना के, ठीक है ना। यहाँ पे देखो ये मेरी kali linux की मशीन है, kali linux, इस पे क्या रन कर रहा है हमारा honeypot, ठीक है ना। ये हमारा ब्लू टीम हो गया, ठीक है, और ये हमारे दो हैकर हैं, छोटे छोटे हैकर, ठीक है ना। अभी देखो यहाँ पे आता हूँ मैं, एक दे रखा है हमारे पास, हाँ भाई सीखे टेक्नोलॉजी, सीखे टेक्नो, टेक्नो भाई पूरा hacking सीख सकते हैं आप यहाँ से बैठे बैठे, ठीक है ना। ये है हमारा Windows seven, Windows seven normal user, ठीक है, ये हो गया। उसके अलावा ये जो है हमारा पैरेट सिक्योरिटी अटैकर, ठीक है, समझ में आ गया आपको। इस तरीके से, इस तरीके से पूरा का पूरा अपन ने बना दिया ये चीज, ठीक है ना। तो ये अपना लैब सेशन है अभी जो मैं परफॉर्म कर रहा हूँ, ठीक है ना, लैब सेशन है ये हमारा जो भी हम परफॉर्म कर रहे हैं। अब क्या करना है, हनी बॉट के ऊपर अपन विंडोज से भी अटैक करेंगे, ठीक है, और चेक करेंगे वही विंडोज से वेब सर्वर तक एक्सेस करने की कोशिश करेंगे अपन, ठीक है ना। उसके बाद देखो यहाँ पे फिर दूसरा वाला जो है हमारा, ये भी अपन पैरेट सिक्योरिटी से अपन करेंगे। तो ये दोनों के अटैक अपन करके देखेंगे अभी अपन, ठीक है ना, कि भाई इंपैक्ट क्या पड़ता है और इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या होता है। भाई अभी तक अपन ने एनमैप चलाना सीखा है, अटैक करना सीखा है, पर अब आज अपन समझेंगे कि भाई अटैक करते ना पीछे चलते ही है, मतलब ये कि आज में जलाना सीखा है, आप देखेंगे जलने के बाद पीछे होता क्या है, ठीक है ना। तो अब देखो यहाँ पर आ गया अपना, एक सेकेंड रुक जाओ, वीडियो अटक गया शायद से मेरा, ये बताना मुझे एक बार, डिस्कनेक्ट तो नहीं हुआ, ठीक है चलेगा, अभी फिलहाल वापस आ गया ना। तब देखो यहाँ पे क्या है कि बेसिकली अभी यहाँ पे दो चीजें आ गई, विंडोज सेवन आ गया, पैरेट सिक्योरिटी अटैकर आ गया हमारा। अब उस कंडीशन में, अब उस कंडीशन में क्या करना है अपन को, पीछे बैक में आता हूँ वापस से, मैं अब लैब में चल जाता हूँ, लैब में इधर आ गया अपना, ठीक है, लैब में आते हैं अपन, और यहाँ से मैं कर रहा हूँ फास्ट ऑटो कॉन्फ़िगरेशन। तो फास्ट ऑटो कॉन्फ़िगरेशन में मैं टू टाइप कर देता हूँ, मैं एंटर मारता हूँ। अब देखो टू टाइप करने के बाद, सॉरी अभी मैं क्या आ गया यहाँ पे, आ, उसमें आ गया, क्या नाम है, सेकंड वाले में मैनुअल कॉन्फ़िगरेशन पर आ गया। तो अब मैं इसको एग्जिट करता हूँ, बाहर आके वापस से मैं जाता हूँ, ठीक है ना। इनिशियली आप क्या करना, ऑटोमेटिक लेना और फिर धीरे धीरे क्या करना, वापस से फिर आप कर लेना, मतलब धीरे धीरे आप मैनुअल पे आ जाना, पर स्टार्टिंग में आप ऑटोमेटिक लेना ताकि एटलीस्ट आपके अंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो जाए, ठीक है ना। अब देखो थर्ड पे वापस से मैं टाइप करता हूँ, उसके अलावा एक सेकेंड, एक सेकंड, सेशन क्या रुक गया, पूरा दिमाग ही वहां चला गया। नेटवर्क टूल्स था हमारा, ठीक है ना। उसके अलावा हनी पॉट थर्ड नंबर का, उसके बाद फर्स्ट। अब देखो फर्स्ट नंबर पे आ गया यहाँ पे, और देखो अब यहाँ पे क्या है कि basically honeypot activated on port number 30 दिख रहा है, 80, ठीक है, समझ में आ रहा है आपको, honeypot activated on port number 80। तो अब देखो यहाँ पे क्या है कि भाई हनी पॉट हमारा पोर्ट नंबर 80 पे चालू हो गया, तो मतलब अब वेब सर्वर पे चालू हो गया। अब अपन इसको दोनों तरह से एक्सेस करने की कोशिश करते हैं। मैं पहले विंडोज में जाता हूँ, मेरे सिस्टम का आईपी एड्रेस जो मैं चेक करता हूँ, मेरे सिस्टम का आईपी एड्रेस क्या है, तो यहाँ पे जाके मैं एक नई टैब ओपन करता हूँ और यहाँ पे चेक करता हूँ I F config check करता हूँ one nine two one six two two zero dot one thirty eight, one thirty eight मेरे सर्वर का आईपी एड्रेस है, ठीक है ना। इसको मैं विंडोज में जाके ओपन करता हूँ, one ninety two dot one sixty eight dot two two zero dot one thirty eight, ठीक है, एंटर मारता हूँ। दिख रहा है आपको यहाँ पे क्या आ रहा है, log in failed, IP address log in failed, H T T P refer log in failed, access deny, ठीक है ना। तो इसको लो इंटरेक्शन बोल सकते हैं आप एक तरीके से, लो इंटरेक्शन है। अब इसने क्या करा पीछे, ये देखो यहाँ पे जनरेट कर दिया रिक्वेस्ट, इंट्रूशन अटेम्प्ट्स डिटेक्टेड। आगे यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, यहाँ पे ऑटोमेटिकली अलर्ट कर दिया इसने कि भाई कौन सा आईपी एड्रेस आ रहा है, one nine two one sixty two two zero dot one thirty seven से रिक्वेस्ट आई है, ठीक है ना। उसके अलावा यहाँ पे देखा forty nine dot one seventy two, forty nine dot one seventy two इस पोर्ट नंबर से आई है रिक्वेस्ट। और ये जो आईपी एड्रेस है ना, किसका आईपी एड्रेस है एक बार चेक करके देख लेते हैं अपन, one nine two one sixty eight two two zero dot one thirty seven इसका आईपी एड्रेस है, इसका है, इस विंडोज 7 मशीन का है। सीएमडी मारता हूँ मैं एक बार, चेक कर लेते हैं अपन, ठीक है ना। देखो यहाँ पे देखा है 137, समझ में आ रहा है आपको, 137 इसका आईपी एड्रेस है। तो इसी सिस्टम से एक ट्रैफिक जनरेट हुआ है और इस पोर्ट पे गया है, ठीक है ना। तो इस तरीके से, और यहाँ पे देखो ये आगे गेट रिक्वेस्ट, इसने पर्टिकुलर इस पेज के लिए रिक्वेस्ट करा। अब लेट सपोज कि अगर मैं यहाँ पे कोई अटैक लगाता हूँ, स्लैश कोई भी जावा स्क्रिप्ट लगाता हूँ मैं यहाँ पे, अलर्ट, ठीक है, एक्सेस, तो देखो यहाँ पे देखो जैसे जैसे अपन अटैक करते हैं ना तो ऑटोमेटिकली ये लॉक करेगा उसको। एंटर मारता हूँ मैं, एंटर मारा मैंने, सर्वर पे गया ये, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे गया, नीचे आते हैं, ये देखो आ गया यहाँ पे, दिख रहा है स्क्रिप्ट। तो इस तरीके से बेसिकली तो इस तरीके से जब भी आप अटैक करोगे ना तो ऑटोमेटिकली क्या करेगा, ये लॉक करेगा उसको, ठीक है ना। तो इससे जितने भी फुटप्रिंट आप करोगे ना, जैसे मान लो आप वन इक्वल टू वन डाल रहे हो, स्क्रिप्ट डाल रहे हो, कुछ भी कमांड डाल रहे हो, कुछ भी डालोगे ना, ये सबको लॉक करेगा। और इसके हिसाब से अपन दे दिया ना यहाँ पे इंटरसेप्ट डिटेक्टेड, इवन आप अलार्म भी सेट करते हैं ऑटोमेटिकली अलार्म शो करेगा ये, ठीक है ना, अलार्म शो करेगा ये, ये भी काम हो सकता है, ठीक है। एक बार आप चेक कर लो, हाँ सही अभी चल रहा है बिल्कुल, ठीक है ना। तो ये एक तरीका है। उसके अलावा जब आप एन मैप से, अब देखो यहाँ पे आता हूँ मैं, सॉरी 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 इसका पासवर्ड कुछ और है, बहुत दिनों के बाद चलाया भाई मैंने आज तो ये। हाँ हाँ आज मेरे नेटवर्क में वीडियो, वीडियो में प्रॉब्लम आ रही है, थोड़ा सा रुक जाओ, थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा भाई, अच्छा कंटेंट है तो। पर भाई कंटेंट बहुत अच्छा है, आप देखो मजा आ जाएगा आपको वीडियो, ठीक है ना। कोई भी सेशन को एंड मत करना, सीधे कंटिन्यू रखना जब तक कि एंड ना हो जाए सेशन। भाई फुल जूम है वीडियो को तो भाई, इससे ज़्यादा जूम नहीं कर सकता मैं, ऑलरेडी बहुत ज़्यादा जूम है। अब देखो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, व्यू फुल एक्सटेंशन मोड पे कर लेते हैं। अब वो जो है वो सर आवाज़ ही ब्रेक हो रही है, ये देखो यहाँ पे इसको बड़ा कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पे एक एनमैप रन करने वाला हूँ, ठीक है ना। अभी अपने पास इतना रिक्वेस्ट आया दिख रहा हो ना आपको। अब जो है मैं अपने सिस्टम से, मेरे सिस्टम का आईपी एड्रेस क्या है, पहले मैं आई एफ कॉन्फ़िगर दिखाता हूँ मैं आपको। One ninety two dot one sixty eight dot two two zero dot one thirty, one thirty मेरे सिस्टम का आईपी एड्रेस। इससे मैं क्या करने वाला हूँ, इसके ऊपर one thirty, one thirty, one thirty से इस सिस्टम पर अटैक करने वाला हूँ मैं, ठीक है ना। और इस सिस्टम का 138 है, तो यहाँ पे अपन करते हैं एनमैप चलाता हूँ मैं आपको। देखो एनमैप का, देखो Nmap clear Nmap hyphen V hyphen A, और पोर्ट नंबर 80 पे कर रहे हैं अपन, one ninety two dot one sixty eight dot two two zero dot one thirty eight. समझ में आ रहा है आपको? कमांड बहुत सिंपल सा है, हाइफन वी, वी मतलब वर्बोस, ए मतलब कि ओ एस इनोमरेशन, वर्जन, सारी चीज आ जाएगी इसमें। हाइफन पी मतलब पोर्ट नंबर, और स्पेस देखिए मैंने आईपी एड्रेस डाल दिया टारगेट मशीन का, जो मेरा हनी पॉट है, ठीक है ना। जब अपन ये डाल देंगे, एंटर करते हैं, देखो उसके बाद कितना ट्रैफिक जनरेट होता है पीछे की साइड, बैक साइड में। यहाँ पे हम देखेंगे कितना ट्रैफिक जनरेट होता है। थोड़ा मैं इसको जूम आउट कर देता हूँ ताकि, ताकि आपको नजर आए प्रॉपर, जब चलेगा तो, ठीक है ना। मैं यहाँ पे एंटर मार रहा हूँ। अब देखना जब आप एनमैप चलाते हो किसी भी सिस्टम पे, ठीक है ना, और आपको लगता है कि भाई कुछ नहीं हो रहा, अपन तो फुल बिंदास हो गया आराम से बैठे हुए पीछे, पर ऐसा नहीं होता भाई। कुछ सर kali linux है या है या और कुछ, तो भाई बता दूं मैं आपको, kali linux नहीं है, ये दूसरा वाला ऑपरेटिंग सिस्टम है, पैरेट सिक्योरिटी, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे एंटर मार रहा हूँ मैं, एंटर मार के देखो अभी ये पोर्ट स्कैन करना शुरू हो रहा है, पीछे देखो कितना ट्रैफिक आ रहा है, दिख रहा है आपको यहाँ पे। अब ये भी ट्रैफिक जनरेट कर रहा है, रिक्वेस्ट आ रही है पोर्ट नंबर एटी, 80 पे।
कितना ट्रैफिक आ रहा है, शानदार तरीके का। एक सेकंड चेक कर लेते हैं भाई, कहीं दिक्कत तो नहीं आई। एक बार चेक कर लेते हैं गाइस, शायद से कुछ सिस्टम का कुछ इशू आ रहा है। एक बार चेक करें, शायद से सेशन स्टार्ट हो गया, नहीं दिख रहा है हमें। चलो ठीक है, एक बार एक बार एक बार थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, एक बार थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। थोड़ा सा इशू आ रहा है नेटवर्क का, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं एक बार।